गुड मोरिंग प्रेंट आज के जो टोपी कहा इंडियन जोगराफी और भारत के भुगोल से भारत की मीटिया हम देखेंगे इंडियन स्वाइल से सभी इंपोर्टेन हम कोशन थिवरी प्लस प्रिवेस यर कोशन के साथ हम इसमें डिसकॉस करेंगे ठीक है इसमें क्या देख प्रिवेस इसमें इसका हम यहां पर समेंडिश करेंगे जलते बिना देरी के स्ष्ट्रकॉर्ट करते हैं phones के लिएफ इमडूर्ओएव स्वाइल स्वाइल अगर वीडियो चलेगे एक लाइक एक सब्सक्राइब जो करें फिर्ण स्टार्ट करते हैं जलोर मीटी एलवेबर स्वाइल से खात से भरकूर और बहुत उपजाव मीटी होते हैं को से मीटी जलोर मीटी ध्यान रखेंगे यह उत्री मैदानों नर्मदा ताप्पी मीटी के निचली घाटियों और उत्री गुजरात में पाई जाती है इसका हर सल नभी करनिये होता है किसका जलोर मीटी का होते है नभी करनियों होते हैं द्यान रखेंगे आगे देखते हैं इसमें चावल, गेहुं, गरना, जूट का तेल, बीज और दाले इस मीटी पर और लावा के परवासी मिटी बनती है कौन ब्लैक स्वाइल बनती है देखते हैं इसमें यह धकन के लावा मार्ग पर एकतित होते हैं जिसमें महाराष्ट, छतिसगर, मधर पर्देश, गुजरात, आंधर पर्देश और तमिल नाडू के कुछ इसे में सामील हैं इसमें चून कि हिते के लिए। करिकंद अग्रिया लिए विषयर रूप से उप्यूकद मिटी हो ि अच्छ योई कंग कांद आज नोगी यह समय दिया बंटुरा आगे तो, bringt स्वाइल का बारे में जानाएं के बारे मॉन मिटी को जयांगे मेधे हैं यह मेटी धकन का पठार प्राचीन मेट फार्म चटानों के अप्पेच से बनती है इस मीटी का लली में इसे मोजूद लोह तोत्यों की मात्रा के कारण होती है जब यह मात्रा कम होती है तो इस कारण पीले रंग से भरपूर रंग का हो जाता है यह मीटी लगवा पूरे मीटी देखते हैं क्या लेट राइट मीटी के बारे में पर जनकारी करता है लेट राइट मीटी लेट राइट चटानों से फुटकर बनी होती है जो कि चोरस उची भूमियों पर मिलती है इस मीटी में एलमुनियम लोहा चूना अधिक मिलता है वहीं वहीं गहरी गहरी ले पीट मीटी के बार में देखने को मिल जाएगा इस मीटी में फासफोस और पोटास के मात्रा अधिक नहीं होते किस मीटी में पीट मीटी में एक्ष्टर ज्यादा नहीं होते कि आगे देखते हैं अब यहां से कुछ प्रिवियस कोशन के साथ हम कुछ जो भी कोशन करेंगे जो कि आपका हर एक्जाम के लिए बहुत वीडियो होने वाले यहां पर भारतिये क्रिस अनुसान परिशाट का अनुसार भारत में कितने परकार के मिटीया पाई जाते हैं तो से महाराष्ट में क्रिसी के लिए सींचाय के आउसेक्तानी होती है काली मिटी में क्रिसी केowanie काली मिटी में कि यहां रखेंगे नेश्पूशन देखते हूं कुछन में ठट रखते हैं महराश्ट में सर्वाधिक मात्रा में पाए जानने वाला उप्लब मृदा का परकार केसा है तो यह काली मीटी है किसमें महराश्ट में सर्वाधिक मात्रा में कौन मीटी है काली मीटी अगला देखते हैं कुछनौर 5 गांगा की जिलोर मीरदा की घराई भूमी की सता से लगवग चौवहजर मीटर तक होती है गांगा की चलोर की मीरदा की घहराही भुमिस लवगवन चवह आजार मिटर तक होती है, कितने शो़जार मिटर तक अगला कोशन देखते कोश्ळ नमँजी लोट मेधानों की पुरानी कच्छारी ज龍 ने बहुत ही को सबसे महाथ्पूर मेटी कों से जलोर मेटी होते हैं जलोर मिटी भारत के सरवाधिक छेत्र पर किस परकार की मिटी का विस्तार पाया जाता है जलोर मिटी का विस्तार सब से पाया जाता है भारत की सरवाधिक छेत्र पर सब ज़दा जलोर मिटी पाया जाता है कोस मिटी जलोर मिटी पाया जाता है गार गार आप शेत्र फल का दाखर है थैने स्विति निए अर्व रहें और वक्रूं से प्लेय जयघुत मीड़ा र्णूमेट इस लोर मीटी लाल मिटी और मेटी और मैटी होती है द्राइन रखेंगे यह कोंचे नम्र्स लेवंइल भारत की निमलीखित मिर्दाओं में कौन सी पेसाअल कि लावा चॉक्राइब दुर्श् मिट्रिये कहने सिर्च नम्री काली मिटी और किस नाम से झान जाते हैं तो रेकूर पीकाली मिटी को रेकूर मिटी के नाम से भी जान जाते है क्या काली मिटी को रेगूर मिटी के नाम से भी जानी जाती है इसका परमुष कारण के है क्योनिकि जलवायूस रचना और उच्छे वाद की वीवितिता के कारण भारत में बातु में चेतने gap को ऑद है के रिवाट की वीवितिता के पुरानी जलोड मीटी को किस और नाम से जान जाता है तो यह बांगर मीटी के नाम से जाना जाता है कुन मीटी बांगर मीट अगला देखता हूं भारत के उत्री मैदान के मिर्दा समान तो तलो चन से होती है ध्यान रखेंगे इस कोशन को भी